चिकन दबा के खाने वालों ये वीडियो आप सब के लिए हैं आप चिकन दबा के खाईए और चिकन दबा के आपकी इम्म्यूनिटी दबाएगा और मर्दों में औरतों के लक्षन भी ले आएगा हॉर्मोनल इंबैलेंस से जी हां ये एक सच है चिकन खाने से 26 वर्षिये के स्तन कथित तोर पर असमानी रूप से उभर आए यूवक के चिकेटसक के मताबिक ऐसा उसके चिकन में हॉर्मोन के कारण हुआ ये तो एक केस था नजाने कितने केसिस कितने बॉडी बिल्डर्स इस समस्या से त्रस्त है जैसे ही जिम छूटा हॉर्मोन की इंजेक्शन लग ये तो आज की डेट में हर चिकन खाने वाला समझ चुका है कि फार्म का चिकन और देसी चिकन के नुट्रिशन में जमीन आसमान का फर्क होता है जहां घर पे नैचरल तरीके से पाली गए चिकन में नुट्रिटिव वैल्यू जादा पाई गई है वही फार्म चिकन तो आल प्रास के लिए दिया जाता है जो इंजेक्शन और दानों में मिला कर दिया जाता है फ्री एंटिवाटिक्स इन्हें खाने वालों के शरीर में पहुच जाते हैं चिकन फार्मिंग में एंटिवाटिक्स का सबसे ज्यादा इस्तमाल करने वाले पांच देशों में भारत पह जबकि ने इंटिबाइटिक्स को डबलो एचो ने इंसान के लिए खतरनाग बता रखा है टेटरसेक्लिन और फ्लूरो फिनुलोंस यह जो एंटिबाइटिक्स हैं यह कॉलरा मलेरिया रेस्पिरेट्री और यूरिनरी ट्रेक्ट इंफेक्शन्स के इलाज में इस्तमाल किये जानवरों पर इनके इस्तमाल से परिणाम ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टिरिया के रूप में सामने आते हैं ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टिरिया मतलब ऐसे बैक्टिरिया की परजाती पैदा होना जिन पर मौझूद हैं एंटिबाइटिक्स दवाईयां काम न करती हैं क्योंकि Antibiotics का असर मा के जरीए बच्चे पर भी पढ़ता है और Antibiotic Resistance भारत में डॉक्टरों द्वारा बेवज़ा Antibiotic देने के आलावा फार्मिंग किये हुए चिकन को खाने से भी बढ़ रहा है Center for Science and Environment CEC Study में ये कह चुका है कि Antibiotic बिमारी होने पर दिये जाते हैं ना की रोक से बचाव या ग्रोथ के लिए बेवज़ दवाय देने से ना सिर्फ मुर्गे मुर्गियों पर दुश्च चुर्भाव होगा बलकि उसे खाने वाले के शरीर में भी ये दवाय बिना जरूरत पहुँच जाएंगी CEC की फरवरी 2018 में आये रिपोर्ट के मताबिक भारत में पूर्टरी के लिए पाये जाने वाले पशुओं को हर साल करीब 2700 टन एंटिबाटिक्स किला जा रहे हैं कोल्स्टी एंटिबाटिक भी दिया जाता है क्या है ये जाने दे ब्यूरो आफ इंवेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के वेब साइट में चपे रिपोर्ट में ये दावा किया गया कि मुर्गियों को बिमारियों से बचाने के लिए कोल्स्टी नाम का एंटिबाटिक भी दिया जाता है इसके अलावा जियादा मुनाफ़ा कमाने के लिए इन पक्षियों का वोजन जल्द ही बढ़ जा इसके लिए भी इस एंटिबाटिक का इस्तमाल किया जाता है कोल स्टीन का इस्तमाल गंभीर रूप से बिमार लोगों पर करना चाहिए। किसी भी अन्नी परिस्थिती में ये परियावरण और मानो शरीर दोनों के लिए जहर माला जाता है। के बावजूद उनका शरीर और वजन तेजी से बढ़े। इसका मतलब हुआ कि खास किस्म के दड़बों में रखकर पाले जा रहे हैं मुर्गे मुर्गियों को आप कम भुजन देंगे तो भी उनका आकार मन मुताबिक बढ़ जाएगा। इससे पॉल्टरी मालिक की लागत म में कमियाती है। अब West Bengal University of Fisheries and Animal Sciences के एक शोत करता ने रिसर्च पेपर जारी कर बताया है कि पॉल्टरी फॉर्म में तयार किये जा रहा है ब्रायलर चिकन में आरसेनिक 0.77 ppm यानिकी पार्ट पर मिलियन तक मौझूद है। जबकि अंडो में आरसेनिक की मात्रा 0.38 ppm यानि और सकता है शाल ये किसी को बताने की ज़रुत नहीं है। सर्फ चिकन खाने वाले लोगों को ही जोखिम नहीं इससे बलकि हम जैसा हर व्यक्ति जोखिम के दाएरे में चिकन के मल का इस्तमाल खेतों में खात की रूप में होता है। खेतों की मिट्टी में मौझूद लिए खात के रूप में होता है सो चिकन के मल के इस्तमाल वाली मिट्टी में उगे पौधों में आरसनिक की मात्रा बढ़ी हुई होती है इसे लोगों की सिहत को नुक्सान पहुंच सकता है पोल्ट्री से पैदा 70-90 फीसदी आरसनिक पानी में घुलनशील इसका मतलब है मिट आरसनिक मिला चुगा पोल्ट्री को खिलाने का चलन अन्य खाद विपदार्तों को भी आरसनिक के जरिये दूश्यत कर सकता है डॉक्टर्स तथा पूरी मेडिकल विरादरी को आगे बढ़कर अभ्यान चलाना चाहिए और मांग करनी चाहिए कि पोल्ट्री उतपादन बग पूर्स ले लिनी चाहिए योरोप के उधारन से हमें पता है कि बिना आरसनिक के भी पोल्ट्री का उतपादन हो सकता है शेश दुनिया में आरसनिक के उप्योग पर प्रतिबंद लगा दिया गया है लेकिन भारत में अब भी आरसनिक का चलन चारी है विशेशक्यों का कहन लाओ या ग्रोथ के इस मैसेज को जितना हो सके फैलाइए दोस्तों कि जरूरी है यह मैसेज हर पूर्ट्री फार्म मालिक और ग्राहक तक पहुंच जाए आशा करते हैं आप इस संदेश की महत्ता को समझ रहोंगी धन्यवाद थाल प्रोथ का तक पहुंच जाए इस संदेश का लिए को जितना है यह का लावद